रोंकी कड़ी खाई है कभी जिसको लोबिया भी बोलते हैं शायद पंजाबियों नहीं खाई होगी पहाडियों ने खाई होई है तो मैं थोड़ा से उसको पंजाबी टच देके बनाऊंगी बट शुबह शुबह आप मेरा मूँ देख लो सुजा हुआ मूँ सुबह अर्ली म पहन के जा रही है, बट देखो मैं न, सच में बताऊं, तो मुझे सरदियों में भी ऐसा होता था, घुटन होती थी, मेरे पार बहुत जादा गरम हो जाते हैं, इस वज़े से, न, मैं सरदियों मजबूरी थी, पहनने पढ़ती थी, बट यहां अब भी मजबूरी नहीं है, तेसले में चपल पैन रही हूँ पर सोच रही है कुछ ऐसा ढूंडूँगी नेट पे या कुछ ऐसा ओर्डर करूँगी जो मुझे कमफर्टेबल थोड़ी सी हवा भी पास होती रहे और मुझे दिक्कत भी न वाक करते हुए सुबह सुबह रोंगी उबाली थी मुम्मा ने तो मुम बोले कि अज खड़ी खाने का मने तुम गड़ी बनाओ मैंने का ठीका बनाते हैं उसमें थोड़ा सा मैंने वेशन डाला हुआ दही में ये थोड़ा पंजाबी टाच है नॉर्मली आप पहाडी टाच देखो तो थोड़ा सा डिफरेंट होता है बड़ ये थोड़ा सा पंजाबी टाच है तो मैंने जो दही लसी थी थी उसमें मैंने थोड़ा सा वेशन डा और पेरे पापा को ससुर जी को बहुत पसंद है नॉर्मली अगर उनको पकोड़े वाली कड़ी दो जो पंजाब में बहुत जादा फेमस है वो दो तो उनको बहुत जादा गरम लगती है mostly end of the story यह है कि घर में वही बनता है जो सब लोगों को पसंद है वो सब लोगों को देखके उनके taste के according उनकी health के according बनाया जाता है तो कड़ी ready हो गई है यह बहुत जादा मतलब पहाडों में तो बहुत ही जादा खाई जाती है मतलब जिसके घर में धाम होता है यह बनी हो ना तो सब लोग ऐसे चटोरे की तरह खाते मैं अभी कई बर खा लेती हूं बट उसमें ना ओरिया डालते है वो बहुत तिकी सी ल जाएगा और मन मारके खाना मुझे थोड़ा सा दिक्कत लगता है इसलिए थोड़ा वेट करेंगे और घर की सफाई कर लेते हैं ज़ड़ों पोचा कर लेते बॉंकर आप बोलोगे कि आपने नीचे रेड कलर का पहन रखा हुआ तो ना इसका जो पजामा है मतलब प्लाजो जो है इसके साथ उसमें मुझे गर्मी लग रही थी तो इसलिए ना मैंने सुबह ही फ्लेयर ही नीचे पहन रखा तो वो रेड कलर का वही पहन रखा मैं का जब बाहर जाओंगी तो बदल लूँगी यहां कौन देखने आएगा मुझे तो चाचु भी सबजियां लेगे आ फिर उसके बाद ना मेरी बड़ी बुआ जी है ना उनका नाती आया हुआ था तो फिर मैं दुबही से जो चॉकलेट्स वगरा लेकि आए थी तो मैंने सोचा कि उसको भी दे देती क्योंकि वह घर जाएगा तो घर में दो बच्चे और हैं ट्विन्स भाई है मतलब एक ट् लगते हैं विंटर में मैं दे देती हूं समर में मैं नहीं देती हूं कि मुझे पता है वो खा लेंगे तो फिर बात मैंने का बीपी हाई हो जाएगा ममी आघ यहाँगा दिक्कत आएगी इसलिए मैंने ने उनको नहीं दिय है बट बाकी मेरा पूरा बैग चॉकलेट से भर बांते हैं कि यहां से चॉकलेट वगएर आती उनको सबको बहुत जादा पसंद है वो तो इसलिए उनको वेट होता है कि जब यहां से चॉकलेट आएगी तो बांटी जाएगी तो एक पैकट से कुछ नहीं होगा तो दीदी जब आए बीच में इनके आने से पहले हस्बन के आने से पहले तो उनको मैं दे दूंगी बोलूँगी कि आप मैनेज कर लो बाद में जब यह आएंगे तो उनको बोलूँगी कि और ले आना बांटने के लिए क्योंकि बिल्कुल खाली हो गया यह बस जो निकल रहा ना इसके बाद पांच-शे पीसी सौर बच्चे थे बा मतल्हां माधवाते हैं इसपैशली बोलके खाते नहीं हैं अब एटो उनको आतो लो बागी ए बाकि बिस्कित भी लेकी आई थी चौक्लेट बिस्कित तो वो यहां भी मिल जाते हैं बट एचल जो दुबाई का टेस्ट है वह थोड़ा सा डिफरेंट है बहुत लोग दुबई की चॉकलेट को बहुत जादा पसंद करते हैं कसम से मैंने एक बार भी नहीं खाई एक बार भी नहीं खाई जब मैं फर्स टाइम मैंने ट्रेवल किया था मैं सिंगापुर गई थी जब मेरी शादी के बाद तब मैंने वहाँ पे एक चॉकलेट खाई थी मुझे उसका नाम नहीं याद है मैंने आते जाते ट्रेवल के टाइम 6 गंटे का ट्रेवल होता है अमरे सर से 6.25 तो मैंने वो इतनी खाई उसके बाद मेरा इतना मन नी मर गया मैंने आज तक दुबई में कोई भी चॉकलेट ट्राई नहीं किया टॉबलोर ने एक बाट थोड़ी सी खाई थी पर उसके बाद छोड़ दी मेरे को अच्छी नहीं लगती करना है मुह आना आगी यह बस ओई ही साव है उसके बाद मैं यह चावल देख रहे हैं मैंने मिलट के चावल बनाए हुए थे मेरे को लगा कि दूसरे खाने से सबसे बेस्ट है यह खा लो और मुझे यह बहुत जादा अच्छे लगते हैं मतलब आप ट्राई करना बिल्कुल ही चावल वाला टेस्ट आता है और सबसे जज़ादा healthy होते है fiber होता है इसमें बहुत ज़ादा तो try करना यहां मिल जाते हैं मतलब मैंने order किया था अगर यहां मिल जाते हैं delivery हो जाती तो कहीं भी हो जाती क्योंकि हमारे यहां बहुत मैंने सफर किया है बहुत जादा सफर किया है डिलिवरी का क्योंकि डिलिवरी नहीं करते थे बहुत जादा दिक्कत होती ति डिलिवरी नहीं होती थी तो मुझे फिर दीदी के हां डिलिवर कराना पड़ता था बुगा जी का नाती मेरी ननंद का बेटा आया हुआ था तो पहले उसको खाना किला फिर वो बोला कि मुझे मैगी खानी मैंने मैगी बना दी दोनों के लिए उसके बाद अपने लिए सोयबिन सोटे की थी